दूसरे चरण के चुनाफ के लिए बिज़रा कलेक्टरेट में नामंकर की प्रक्रिया चल रही है जिसके चलते हैं शुक्रवार को बसपा प्रत्याशी कुवरादी रूची बोरा ने कलेक्टरेट जाकर अपना नामंकर पत्र दाखिल किया नामंकर के पश्यात मीडिया से मुखातिब होते हुए उन्होंने कहा कि उन्होंने पहले भी विधायक होते हुए विकास के मुद्दे को ही प्राथ मिक्ता दी है और अब भी उनकी प्राथ मिक्ता विकास की है सुरान रोची वीरा ने कहा कि उनका परिवार पहले से ही विकास और भाईचारे के उपर विश्वास रखता है उन्होंने भी अपना मुकाबला बीजेपी से ही माना है विकास मेरी प्राथमिक्ता रहेगी और आपस में भाईचारा कायम रहे शांती व्यवस्था रहे लोग आपस में प्यार महबबत के साथ रहे जो हिंदुस्तान की गंगा जमनी तैजीब है वो कायम रहे और भई में तो विकास है है हम तो पूरा परिवार हमेशा विकास करता आया है और उसी परंपरा को आगे बढ़ाने का काम मैंने किया है और करती रहूंगी पिछली बार आपने समाजवादी प्रतियाक से जिया आप और आपसे वोट की बरपूर मिलेते इस बार आप बसपा से है तो क्या सोच के आपने बसपा से जो है टिकेट लिए मेरी बहन जी में आस था है एक बात दूसरी बात यह है कि आप लोग अपने आपको अपडेट रखें क्योंकि मैं तो तीन साल पहले जो लोकसभा का इलेक्शन हुआ था वो भी बसपा से लड़ी थी तो यह कोई बहुत पुरानी बात हो गई है तो अब तो मैं बसपा में MP का चुनाव लड़ चुकी हूं और बसपा से ही ML का चुनाव लड़ रही है